जय हिंद दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करने वाले एक नए रिक्रूटमेंट के बारे में जो कि NMDC limited की तरफ से आया हुआ है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ से एक बहुत ही बड़ी मात्रा में वैकेंसी निकाली गई है। तो चलिए देखते हैं इसका क्या है पूरा डिटेल और कैसे इसको अप्लाई करना और कौन-कौन से एलिजिबल है इसमें। ठीक है, तो आप यहाँ पे देखिए बहुत सारे वैकेंसी जो सो आई हुई है, जो कि ITI, diploma और BTech candidate के लिए ये पोस्ट निकाली गई है। ठीक है, तो आप यहाँ पे देखिए जो फील्ड अटेंडेंट ट्रेनी जो है उसमें टोटल 43 पोस्ट निकाली गई है, जो ITI का कैंडिडेट इसको अप्लाई कर सकता है। अगला पोस्ट जो है वो मेंटेनेंस असिस्टेंस का है, जिसमें टोटल 90 पोस्ट निकाली गई है। इसमें जो क्वालिफिकेशन चाहिए वो ITI in welder, fitter, mechanics, motor machine, diesel mechanics, auto electrician का कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकता है। ठीक है, अगला हम देखते हैं तो maintenance assistance electrical trainee RS02 में जो वैकेंसी निकाली गई है उसमें टोटल 35 वैकेंसी है। इसमें जो है सो ITI कर रखा आपने इलेक्ट्रिकल ब्रांच से, तो आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। अगला पोस्ट जो है MCO GR3 में जो वैकेंसी निकाली गई उसमें टोटल 4 पोस्ट है। इसमें आप देखिए एसेंशियल जो है सो 3 साल का डिप्लोमा कर रखा है मैकेनिकल इंजीनियर से, तो आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही दोस्तों आपको हेवी व्हीकल ड्राइविंग लाइसेंस भी रहना चाहिए। अगला पोस्ट जो है HEM mechanic में जो है वो आप देखिए 10 पोस्ट निकाली गई है। इसमें आपको जो मांगा है वो डिप्लोमा इन मैकेनिकल इंजीनियरिंग, ठीक है, और ये डिजायरेबल आगे क्या है, वैलिड हैवी लाइसेंस है आपके पास, तो आपको रिजर्वेशन भी मिलेगा। अगला जो है वो इलेक्ट्रीशियन GR3 में जो है 7 पोस्ट निकाली गई है। अगर आपने 3 साल का डिप्लोमा कर रखा है इलेक्ट्रिकल ब्रांच से, ठीक है, और फिर आपके पास एक्सपीरियंस भी है या फिर फ्रेशर कैंडिडेट है, तो आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। अगला जो है वो 2 पोस्ट निकाली गई है ब्लास्टर में, उसमें अगर आप मैट्रिक या ITI कर रखा तो भी आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। ठीक, अगला अगर हम देखें तो QCA GR3 में जो वैकेंसी निकाली गई है वो टोटल 9 पोस्ट है। उसमें अगर आपने ग्रेजुएशन कर रखा है BSc से, अगर आपके पास सब्जेक्ट केमिस्ट्री है या फिर जियोलॉजी है तो आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही दोस्तों यहाँ पे रिजर्वेशन भी रखा गया है, जैसे कि आप डिटेल देखिए, fitting, welder, motor, diesel mechanics, ये सब में जो सो रिजर्वेशन भी रखा गया है। तो रिजर्वेशन कुछ इस तरह से है, ST के लिए 7, SC के लिए 3, SC के लिए 7, ST के लिए 3, OBC के लिए 11, इस तरह करके रिजर्वेशन भी आपको मिल जाएगा। तो ये अच्छी बात है, रिजर्वेशन रहना चाहिए कुछ कुछ पोस्ट में। अगर हम पे स्केल की बात करें तो आप देखिए 18,000 से आपका जो सो स्टार्ट होगा एक साल, उसके बाद फिर अगले 6 महीना तक आपका 18,500 तक मिलेगा। उसके बाद फिर 3% जो सो आपका बढ़ते जाएगा और लास्ट में जो पे स्केल है वो लगभग आपका 32-35 हज़ार के लगभग में जाएगा, ठीक है। अगर हम एज लिमिट का बात करें तो मिनिमम एज यहाँ पे 18 साल रखा गया है और मैक्सिमम दोस्तों यहाँ पे बताया हुआ नहीं है, ठीक है, कोई कितना है सो। और एज जो है सो कंसीडर किया जाएगा 2/3/2022 के हिसाब से, ठीक। अब इसको अप्लाई कैसे करना, तो आप इस के ऑफिशियल NMDC के ऑफिशियल वेबसाइट पे जाइएगा, ठीक है, वहाँ से आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। हम डायरेक्ट इसका लिंक जो सो डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। और इसका जो अप्लाई करने का जो स्टार्टिंग है वो 10/2/2022 से लेकर के, मतलब 10 फरवरी से लेकर के इसका फॉर्म जो सो भरा जाएगा और 2/3/2022 तक इसका फॉर्म को फिलअप किया जा सकता है। तो अगर आप में एलिजिबल है दोस्तों तो आप इसको ज़रूर अप्लाई कीजिएगा, ठीक है, क्योंकि पे स्केल अच्छा और ये परमानेंट जॉब है, सबसे अच्छी बात ये है, ठीक। तो दोस्तों फ़िलहाल के लिए इतना ही, मिलता है अगले वीडियो में। अगर हम इसमें अगर ये एग्ज़ाम का बात करें दोस्तों तो आपको देखिए यहाँ पे एग्ज़ाम का भी डिटेल दिया हुआ है, जो कि जनरल नॉलेज से आपका 70 नंबर का रहेगा और न्यूमेरिकल भी रहेगा, रीजनिंग जो सो 30 नंबर का आपका रहेगा, ठीक है। ये पार्ट 1 का है और पार्ट 1 में जो सो आपका सब्जेक्ट नॉलेज पूछा जाएगा और ये पार्ट 2 में जो सो जनरल नॉलेज और न्यूमेरिकल एंड रीजनिंग आपका पूछा जाएगा। मतलब इसका 2 एग्ज़ाम होगा, ठीक है। तो आप इसको ज़रूर अप्लाई करिएगा, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों। हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।